देखिए हाल ही में चर्चित हिंगलाज मंदिर किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर कौन सा है? Correct answer option number A है कबीरधाम। ओके, चलिए देखते हैं। ध्यान दीजिएगा कि हिंगलाज मंदिर कबीरधाम जिले के सहसपुर लोहारा से 12 किलोमीटर की दूरी पर सूतिया पाट बांध के करीब ऊंचे पहाड़ पर स्थित है और मंदिर के एक तरफ खाई है तो दूसरी तरफ सूतिया पाट बांध है। ठीक है, तो ये दोनों याद रखना है, हिंगलाज मंदिर और सूतिया पाट बांध दोनों किस जिले में है आपका? कबीरधाम में। ओके, चलिए ये अगला प्रश्न है। देखिए सैंतीसवें नेशनल गेम्स में छत्तीसगढ़ से कितने सदस्यीय दल हिस्सा लेंगे? ऑप्शन है यहाँ पर देखेंगे और इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी है 235 सदस्य। ओके, चलिए देखते हैं। ध्यान दीजिएगा कि सैंतीसवें नेशनल गेम्स 25 अक्टूबर से 9 नवंबर तक गोवा में आयोजित हो रहा है और इसमें छत्तीसगढ़ का 235 सदस्यीय दल जो है हिस्सा लेंगे। ठीक है, याद रखना है 235 सदस्यीय दल। ओके, चलिए देखते हैं। और भी है कि इसमें देखिए इसको भी देख लीजिए, 25 खेलों के जो है 174 महिला पुरुष खिलाड़ी शामिल है इसमें। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये है देखिए हाल ही में चर्चित गढ़वतिया पहाड़ यह किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, देखेंगे और करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी है सूरजपुर। ओके, ध्यान दीजिएगा, याद रखना है कि गढ़वतिया पहाड़ सूरजपुर जिले के उडगी ब्लॉक में ये स्थित है और यहाँ देवी शक्ति की जो है पूजा की जाती है और पहाड़ में एक बड़ी गुफा के दरवाजे पर अष्टभुजी माता की जो है प्रतिमा स्थापित है और इस प्रतिमा की स्थापना यहाँ मध्य प्रदेश से पहुँचे राजा बालम ने की थी। ठीक है, राजा बालम। और यही है कि मान्यता है कि दोस्तों कि गुफा के अंदर मधुमक्खी के छत्ते हैं और नवरात्रि में हवन का जो है धुआं उड़ता है, लेकिन भक्तों पर मधुमक्खियां हमला नहीं करती। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा इसको। चलिए ये अगला प्रश्न है। देखिए देश की पहली रैपिडेक्स ट्रेन के कॉरिडोर का उद्घाटन कब हुआ? तो ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है 20 अक्टूबर। ओके, ध्यान दीजिएगा, याद रखने कि देश की पहली रैपिडेक्स ट्रेन के कॉरिडोर का उद्घाटन 20 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने साहिबबाद से किया और पहले चरण में साहिबबाद से दुहाई तक 17 किलोमीटर लंबे प्राथमिकता खंड पर ट्रेनों का जो है परिचालन प्रधानमंत्री ने हरी झंडी दिखाने के बाद शुरू किया है और वंदे भारत की तर्ज पर दोस्तों इसे नमो भारत ट्रेन नाम दिया गया है। ओके, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। यह है देखिए हाल ही में चर्चित साइकी क्या है?
ऑप्शन यहाँ पर है और इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है क्षुद्र ग्रह। ओके, ध्यान दीजिएगा। याद रखने की अंतरिक्ष एजेंसी नासा द्वारा दोस्तों अंतरिक्ष यान को है ना एस्टेरॉयड साइकी पर भेजा जा रहा है और यह अंतरिक्ष यान अगस्त 2029 में इस साइकी क्षुद्र ग्रह पर पहुंचेगा और माना जा रहा है कि इस एस्टेरॉयड में बहुमूल्य धातुएं है ना भरा हुआ है। और साइकी को सबसे पहले इटली के खगोल वैज्ञानिक एनिबेले डी है ना गॉस्पेरिस ने खोजा था। ठीक है, देखिए छत्तीसगढ़ का एकमात्र देवी मंदिर कौन सा है जिसमें गुंबद नहीं है? तो नहीं है पूछा है, तो यहाँ पर ऑप्शन है देखेंगे और सही आंसर है correct answer option number C है कोसगाई माता मंदिर। ओके, ध्यान दीजिएगा। याद रखिएगा दोस्तों कि हैहयवंशी राजाओं ने तेरहवीं शताब्दी में कोरबा से बयालीस किलोमीटर की दूरी पर कोसाईगढ़ को विकसित किया था और यहाँ 600 फीट की ऊंचे है ना खड्डे पहाड़ पर कोसगाई माता का जो है मंदिर है और यह छत्तीसगढ़ का अकेला मंदिर है दोस्तों जिसमें गुंबद नहीं है। और कोसगाई माता को छुरीगढ़ राज परिवार जो है कुल देवी मानता है। ओके, तो ये किस जिले में है आपका? कोरबा में। ओके, देखिए हाल ही में आदिवासी नेता बिरजू ताराम की नक्सलियों ने गोली मारकर हत्या कर दी गई, वह किस जिले से संबंधित है? तो ऑप्शन यहाँ पर है और इसका जो आंसर है correct answer option number D है मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। ओके, तो वही है, याद रखना दोस्तों कि हाल ही में बीजेपी के जो है आदिवासी नेता बिरजू तारम की नक्सलियों ने गोली मारकर हत्या कर दी है और वह मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी जिले से हैं। ओके, हाल ही में चर्चित रामचंडी मंदिर यह किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पर ऑप्शन को देखेंगे और सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी है महासमुंद। ओके, तो याद रखिएगा कि रामचंडी मंदिर ये आपका महासमुंद जिले में स्थित है और फुलझर अंचल के ग्राम गढ़ फुलझर से लगे प्राचीन ऐतिहासिक किले पर ये रामचंडी मंदिर स्थित है और नवरात्र के अवसर पर दोस्तों यहाँ विशेष आयोजन किया जाता है और यह फुलझर अंचल का एकमात्र रामचंडी मंदिर है। और याद रखना है कि मान्यता यह है कि प्रभु श्री राम जी ने रावण पर विजय प्राप्त करने के पूर्व यहाँ शक्ति स्वरूपा देवी जी की है ना शक्ति स्वरूपा देवी की है ना आराधना इसी स्थान पर की थी माँ दुर्गा जी की। और ये है कि यह मंदिर एक पहाड़ी नुमा किले पर स्थित है जहाँ करीब सवा पाँच फुट ऊंची देवी की जो है भव्य प्रतिमा स्थापित है। याद रखिएगा दोस्तों कि यहाँ मानसरोवर एवं रानी सागर तालाब बजरंगबली जी एवं महादेव पार्वती की जो है अर्धनारीश्वर विशाल प्रतिमा यहाँ दर्शनीय स्थल है और यह मंदिर परिसर प्राचीन परकोटे से घिरा हुआ है। ठीक है, तो इतना कुछ है आपको रखना है याद, है ना, ध्यान में रखिएगा। ये किस जिले में है आपका? महासमुंद। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए, बस्तर दशहरा में दशहरा के दिन शाम को होने वाले रथ संचालन को किस नाम से जाना जाता है?
तो ये अभी काफ़ी चर्चा में है, ध्यान दीजिएगा इसको। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है भीतर रैनी। ओके, याद रखिएगा। याद रखना दोस्तों कि दशहरा के दिन शाम को होने वाले रथ संचालन को भीतर रैनी कहते हैं। और भीतर रैनी रस्म में किलेपाल परगना के लोगों की जो है महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। वहीं याद रखना दोस्तों कि बस्तर दशहरा का रथ प्रतिवर्ष भीतर रैनी की रात जो है चोरी हो जाता है, चोरी चला जाता है। और 500 से ज़्यादा ग्रामीण राजमहल के सामने खड़े रथ को चुराकर कोतवाली के सामने से खींचते हुए कुमड़ा कोट ले जाते हैं। ध्यान दीजिएगा, याद रखना है कि दूसरे दिन बस्तर राज परिवार कुमड़ा कोट से चुराए गए रथ को वापस राजमहल के सामने लाया जाता है। और इस परंपरा को क्या बोलते हैं आपका, बाहर रहनी कहते हैं। ओके, बाहर रहनी। और रथ की चोरी पिछले दो सौ उनसठ वर्षों से जारी है। और इसको याद रखना है कि बस्तर दशहरा की यह पुरातन परंपरा है कि 50 से 65 किलोमीटर की दूरी पर स्थित बास्तानार कोडेनार क्षेत्र से 33 गांवों के करीब 500 माड़िया आदिवासी दशहरा रथ खींचने जगदलपुर आते हैं। ओके, याद रखिएगा ये सभी पॉइंट को, है ना, पूछा जा सकता है एग्जाम में। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सही सुमेलित नहीं है। कूट के माध्यम से उत्तर देना है और हमेशा ध्यान में रखना है कि कुछ इसी प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। ओके, तो रानी टुकी, रानी टुकू जूता पत्थर, ये आपका बलरामपुर, कड़ंगी कड़गी बांस शिल्पकला। दूसरा देखिए दुल्हरा तालाब मल्हार, और तीसरा देखिए आटापाट पहाड़ जसपुर। तो इनमें से कौन सा आपका जो है गलत है, कूट के माध्यम से आपको उत्तर देना है। ओके, तो इसका जो सही जो आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, केवल तीन गलत है, है ना। दुल्हरा तालाब ये आपका रतनपुर में है, बाकी सब सही है। देखते हैं डिटेल से। ध्यान दीजिएगा कि कड़ंगी किसको बोलते हैं कि अन्न भंडारण क्षेत्र छत्तीसगढ़ की जो है आदिवासी जनजाति बांस शिल्प शैली का उपयोग कर ढोलनुमा बांस की कड़ंगी या कड़गी बनाते हैं, दोनों एक ही है। और कड़ंगी कड़गी में धान रखने के बाद ऊपर से बांस का ही बना ढक्कन जिसे झांपी कहते हैं इसे रखा जाता है। और इस पर गोबर तथा मिट्टी से इनके किनारे को बंद कर दिया जाता है, जिससे अनाज जो है सालों सुरक्षित रहते हैं। ध्यान दीजिएगा। और वही है कि ये अन्न भंडारण के लिए है ना आदिवासी की श्रेष्ठ विधि मानी जाती है और इसमें रखे गए अन्न में कभी कीड़े नहीं लगते, ठीक है, याद रखिएगा ये सबको। ओके, वही है, है ना। और दुल्हरा तालाब पता है दोस्तों रतनपुर में है, है ना। रतनपुर में करीब एक सौ उनसठ है ना तालाब है और यहाँ प्रसिद्ध दुल्हरा तालाब है, ठीक है। किस जिले में है आपका, तो ये बिलासपुर में है, याद रखिएगा रतनपुर, है ना, रतनपुर बिलासपुर में है।
और पहाड़ के ठीक नीचे इस तालाब का जो निर्माण है कलचुरी शासकों ने करवाया था। ओके, और इसको भी देख लीजिएगा कि आटापाट पहाड़, तो ये जशपुर जिला अंतर्गत आटापाट पहाड़ पर प्रसिद्ध ऐतिहासिक पर्यटन स्थल शिकारगाह स्थित है। ठीक है, तो ये शिकारगाह और आटापाट पहाड़ ये जशपुर जिला में है। ओके, याद रखिएगा। और वही है, देख रेख के अभाव में ये खंडहर होता जा रहा है। ठीक है, आटापाट पहाड़ का जो है ये शिकारगाह, तो इसीलिए ये चर्चा में था। ठीक है, याद रखिएगा। ओके, चलिए ये वाला प्रश्न देखेंगे। देखिए, हाल ही में बिशन सिंह बेदी का निधन हो गया, वह किस खेल से संबंधित थी? ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन है, था है ये, माफ़ करिएगा, और करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है क्रिकेट। ओके, याद रखिएगा। तो याद रखने कि भारत के पूर्व कप्तान और बाएं हाथ के स्पिनर बिशन सिंह बेदी का 77 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है और उन्होंने 1967 से उन्नीस सौ उन्यासी तक भारत के लिए 67 टेस्ट और 10 वनडे खेले। ओके, तो ये है, इसको याद रखिएगा। ये वाला प्रश्न देखिए, कौन सा वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन देश की सबसे सर्वश्रेष्ठ ट्रेन बन गई है? तो सबसे सर्वश्रेष्ठ ट्रेन देख लीजिएगा और करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है बिलासपुर नागपुर। ओके, तो यही है, याद रखिएगा कि बिलासपुर नागपुर वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन देश की सबसे सर्वश्रेष्ठ ट्रेन बन गई है और बिलासपुर नागपुर वंदे भारत एक्सप्रेस 122 एक्यूपेंसी के साथ देश में सर्वश्रेष्ठ है। ओके, और यह ट्रेन सितंबर 2023 में 122% एक्यूपेंसी के साथ चली, जबकि देश की दूसरी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की जो है एक्यूपेंसी इससे कम है। देखिए, हाल ही में चर्चित भुनभुनी जलप्रपात यह किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन को यहाँ पर देखेंगे और इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी है बस्तर। ओके, तो वही है, याद रखिएगा कि भुनभुनी जलप्रपात बस्तर जिला में स्थित है और यह जलप्रपात तीरथगढ़ जलप्रपात से 4 किलोमीटर की दूरी पर है। और यहाँ पहाड़ों में ना, पहाड़ों से ये जो जलप्रपात है पहाड़ों से 70 फीट की ऊंचाई से नीचे की ओर गिरता है और पानी गिरने के स्थान पर झील निर्मित हो गई है। ओके, तो ये किस जिले में है आपका? तो बस्तर जिला में। ओके, चलिए ये वाला प्रश्न देखिए, कोरकू जनजाति द्वारा हर वर्ष कुंवार माह नवरात्रि से प्रारंभ कर देवउठनी एकादशी तक अपने द्वारा स्थापित खंभ के आसपास नाटकीय मंचन किया जाता है। इसके अंत में प्रसाद के रूप में किसका वितरण किया जाता है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको ध्यान दीजिएगा, डिटेल से देखेंगे। और करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है गुड़ और नारियल। ओके, ध्यान दीजिएगा। याद रखना दोस्तों कि कोरकू जनजातियों का जो संकेंद्रण है रायगढ़ और जशपुर जिला में है, छत्तीसगढ़ में। और पूर्व में जो है इनके पूर्वज उड़ीसा से आकर यहाँ बस गए।
और इसके, इनके जो नाट्य शैली के विविध रूपों में पारडी, झेरी और खम्ब मुख्य स्थान रखते हैं, है ना। तीनों का नाम याद रखना है। और यह जाति अपनी आजीविका के लिए जहाँ निवास करती हैं वहाँ मेघनाथ खम्ब स्थापित करते हैं, ठीक है। याद रखिएगा दोस्तों कि घुमंतु होने के कारण कभी-कभी जहाँ पर जो है इनका स्थायी निवास नहीं होता वहाँ अस्थायी खम्ब बनाते हैं। याद रखना है कि कोरकू हर वर्ष कुंवार महानवरात्रि से प्रारंभ कर देवउठनी एकादशी तक अपने द्वारा स्थापित खम्ब के आसपास नाटकीय मंचन को स्वरूप प्रदान करते हैं और यह नाट्य आयोजन पूरी रात होती है। और अंत में दोस्तों गुड़ और नारियल का जो है प्रसाद वितरण कर कार्यक्रम का जो है समापन करते हैं। और इनकी धार्मिक मान्यता है कि रावण के पुत्र मेघनाथ ने इनके पूर्वजों को संरक्षण प्रदान किया था। ओके, देखिए गोवा में आयोजित सैंतीसवीं राष्ट्रीय खेल में छत्तीसगढ़ की ज्ञानेश्वरी यादव ने कौन सा पदक हासिल किया है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है स्वर्ण। ओके, याद रखिएगा। याद रखना है कि गोवा में आयोजित सैंतीसवीं राष्ट्रीय खेल में छत्तीसगढ़ की ज्ञानेश्वरी यादव ने स्वर्ण पदक हासिल किया है और उन्होंने उनचास किलोग्राम महिला भारत्तोलन में स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है, वेट लिफ्टिंग। याद रखना है कि सैंतीसवीं राष्ट्रीय खेल का जो आयोजन है गोवा में दिनांक 26 अक्टूबर से 9 नवंबर 2023 तक भारतीय ओलंपिक संघ एवं गोवा ओलंपिक संघ के तत्वाधान में आयोजन किया जा रहा है, ठीक है। कहाँ किया जा रहा है आपका? गोवा में। और फिर से याद रखना है कि राज्य की जो है ज्ञानेश्वरी यादव ने उनचास किलोग्राम वर्ग में स्नैच में 80 किलोग्राम और क्लीन एवं जर्क में संतानवे किलोग्राम सहित कुल 177 किलोग्राम वजन उठाकर स्वर्ण पदक हासिल किया। ओके, देखिए विक्रम वन रॉकेट कितने किलोग्राम तक पेलोड ले जाने में सक्षम है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, सही आंसर ऑप्शन नंबर सी है 300। ओके, ध्यान दीजिएगा। याद रखना है कि भारतीय स्टार्टअप स्काई रूट ने दक्षिण हैदराबाद की ममिडीपल्ली में जीएमआर एरोस्पेस और औद्योगिक पार्क में विक्रम वन रॉकेट का जो है अनावरण किया। और विक्रम वन का जो निर्माण है भारत में किया गया है और यह रॉकेट 300 किलोग्राम पेलोड को पृथ्वी की निचली कक्षा में ले जाने में सक्षम है। ओके, देखिए राजशाही दशहरा पर्व किस जिले में मनाया जाता है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, देखेंगे। करेक्ट आंसर है option number B Gariaband. Okay, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा दोस्तों, राजशाही दशहरा पर्व 27 अक्टूबर को गरियाबंद में मनाया जाएगा, मतलब आज। और गरियाबंद के जो है राजशाही दशहरा पर्व की लोकप्रियता और ख्याति समूचे देश भर में विख्यात है। ध्यान दीजिएगा कि गरियाबंद के फिंगेश्वर में कालांतर में हुए एक घटनाक्रम के चलते तीन दिन बाद तेरस तिथि में यहाँ राजशाही दशहरा पर्व मनाया जाता है। ओके, और यहाँ प्रतीकात्मक मूर्ति की जो है पूजा अर्चना की जाती है और नवरात्रि के अवसर पर यहाँ माँ मौली की पूजा की जाती है। ओके, तो ये सब याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न ये है, देखिए गोवा नेशनल गेम्स के बैडमिंटन में छत्तीसगढ़ के स्टार शटलर आकर्षी कश्यप ने कौन सा पदक जीता है? तो यहाँ पर ऑप्शन है, देखेंगे। सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी है कांस्य। ओके, याद रखिएगा। याद रखना दोस्तों कि गोवा नेशनल गेम्स के बैडमिंटन में दोस्तों छत्तीसगढ़ के स्टार शटलर आकर्षी कश्यप ने कांस्य पदक जीता है और उन्हें सेमीफाइनल मुकाबले में हरियाणा की जो है अनुपमा से हार का जो है सामना करना पड़ा। याद रखिएगा कि इससे पूर्व गुजरात नेशनल गेम्स में उन्होंने छत्तीसगढ़ के लिए स्वर्ण पदक जीता था। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए निर्वाचन आयोग ने किसे मतदाता जागरूकता के लिए नेशनल आइकन बनाया है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है राजकुमार राव। ओके, याद रखिएगा। याद रखना है कि निर्वाचन आयोग ने अभिनेता राजकुमार राव को मतदाता जागरूकता के लिए नेशनल आइकन बनाया है और वह हिंदी फिल्म न्यूटन में छत्तीसगढ़ के नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में चुनाव कराने वाले अधिकारी की भूमिका निभाई थी। ओके, ये वाला प्रश्न देखिए, automated permanent academy account registry यानी अपार आईडी कितने नंबर का होगा? यहाँ पर ऑप्शन है, सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है बारह। ओके, तो याद रखिएगा दोस्तों कि automated permanent academic account registry यानी अपार आईडी देश भर के स्टूडेंट के लिए यूनिक पहचान बनाया जाएगा। और याद रखिएगा कि यह आधार की तरह जो है बारह डिजिट का यूनिक नंबर होगा और यह आईडी किसी भी छात्र छात्रा को बाल वाटिका, स्कूल या कॉलेज में दाखिला लेते समय ही मिलेगा। ओके, देखिए किस ऐप के माध्यम से दिव्यांगजन वोटर लिस्ट में अपनी दिव्यांगता दर्ज कराकर वोटिंग के दिन व्हीलचेयर की मांग कर सकते हैं? तो ऑप्शन यहाँ पर है, देखेंगे। Correct answer option number D है सक्षम ऐप। ओके, चलिए देखते हैं डिटेल से। याद रखना है कि प्रदेश में जो है चुनाव आयोग ने विभिन्न सुविधाओं के लिए अलग-अलग ऐप लॉन्च किए हैं और इन पर ऑनलाइन नामांकन, शिकायत, उम्मीदवारों के बारे में जानने जैसी कई सुविधाएं हैं। और इसमें वोटर लिस्ट में नाम जोड़ने, काटने, व्हीलचेयर मांगने, रैली और सभा की अनुमति भी ले सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, पहला app C vigil app. Okay, तो इस ऐप के माध्यम से आचार संहिता उल्लंघन की जो है शिकायत होती है, लाइव फोटोग्राफ, वीडियो और ऑडियो क्लिपिंग भी भेज सकते हैं इस ऐप के माध्यम से। सुविधा ऐप, इसमें प्रत्याशी जो है Suvidha dot E C I dot G O V dot in पर नामांकन फॉर्म और एफिडेविट ऑनलाइन प्रस्तुत कर सकता है।
और E S M S app, इसमें राज्य के जो है 1600 से अधिक जांच दल व उड़न दस्ते सभी प्रकार की जो है जब्ती कर सकते हैं। और भी है याद रखना है कि वोटर टर्न आउट ऐप, तो इस मोबाइल एप्लीकेशन का उपयोग जो है करके, है ना, इसका उपयोग करके मतदान के दिन राज्य में जो है विधानसभावार वोटर टर्न आउट यानी पुरुषों और महिलाओं और थर्ड जेंडर की जो है संख्या जानी जा सकती है। और सक्षम ऐप, ध्यान दीजिएगा कि दिव्यांगजन जो है वोटर लिस्ट में अपनी दिव्यांगता दर्ज कराकर वोटिंग के दिन जो है व्हील चेयर की मांग कर सकता है। ओके, सक्षम ऐप के माध्यम से। और नो योर कैंडिडेट ऐप, तो इस ऐप पर दोस्तों चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों के बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं। ओके, और राज्य स्तर पर दोस्तों टोल फ्री नंबर 1823 है ना, 31 19 50 और जिला स्तरीय है ना, जिला स्तरीय टोल फ्री नंबर 1950 पर चुनाव संबंधी शिकायत दर्ज कर सकते हैं। और सीईओ दफ्तर में कंट्रोल रूम के नंबर जीरो सतहत्तर एक है ना, बाईस इक्कीस छियानवे पाँच पर भी कॉल किया जा सकता है। ओके, और प्रत्याशियों के जो है शपथ पत्र को देखने के लिए दोस्तों एफिडेविट डॉट है ना E C I dot G O V dot in पर इनका जो है उपयोग कर सकते हैं। और वहीं देखिएगा कि बूथवार वोटर लिस्ट में नाम ढूंढने के लिए C E O Chhattisgarh dot N I C dot in के link electoral search dot E C I dot G O V dot in का उपयोग कर सकते हैं। ओके, तो ये सब है ना रखना है आपको याद। ओके, चलिए अगला प्रश्न ये है, देखिए हाल ही में चर्चित कालबान बंदूक के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो ये प्रश्न दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा इसको। यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, करेक्ट जो आंसर है सत्य नहीं है पूछा गया है ना, तो करेक्ट जो आंसर है ऑप्शन नंबर डी है। ठीक है, खैरागढ़ के राजा वीरेंद्र बहादुर सिंह ने इसे भेंट स्वरूप दिया था, ये गलत है। बाकी ए बी सी और ई, ठीक है, ये चारों जो है सही हैं। ओके, तो ध्यान दीजिएगा इसके बारे में हम लोग डिटेल से देखते हैं। याद रखना है कि बस्तर में दोस्तों इस साल 107 दिनों तक है ना मनाए जाने वाले बस्तर दशहरा महापर्व में काछन यात्रा विधान पूरा किया गया और दंतेश्वरी माई का तलवार और छत्र लेकर दंतेश्वरी मंदिर के पुजारियों द्वारा दोस्तों पूजा विधान किया गया। और इस विधान में करीब दो दर्जन गांवों के सौ से अधिक देवी देवता शामिल हुए। और इस पूजा में जहां एक ओर कई गांवों के आंगा देव मौजूद थे, तो दूसरी ओर दंतेवाड़ा से और स्थानीय स्तर पर दंतेश्वरी मंदिर में रखी गई कालबान बंदूक को भी इस पूजा पाठ में शामिल किया गया था। ओके, ध्यान दीजिएगा, याद रखना है कि राजकुमारी मेघावती के जो है कालबान बंदूक 200 साल पुरानी है और मेघावती बस्तर की जो है, बस्तर स्थित याद रखना पासखंड की राजकुमारी थी, काकतीय वंश की थी ये, ठीक है। तो पासखंड की यह राजकुमारी थी और राजकुमारी मेघावती ने लगभग 200 साल पूर्व कालबान बंदूक बस्तर की जो है आराध्य देवी माँ दंतेश्वरी को जो है भेंट की थी। ओके, और कालबान बंदूक करीब 8 फीट लंबी और 20 किलो से ज़्यादा वजनीय है। कालबान बंदूक के साथ ही देवी निशान मतलब लाट दंतेश्वरी मंदिर में स्थापित करने की परंपरा है। याद रखिएगा दोस्तों कि इस कालबान बंदूक और लाट को बस्तर दशहरा की महत्वपूर्ण रस्म भीतर रहनी और बाहर रहनी रस्म के लिए मंदिर से पूजा के लिए बाहर निकाला जाता है। ओके, देखिए हाल ही में चर्चित बोध और डुडुम मछली छत्तीसगढ़ के किस जिले में पाया जाता है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है बस्तर। ओके, ध्यान दीजिएगा, ये फिर से चर्चा में था दोस्तों, इसीलिए हम लोग फिर से शामिल किए हैं। तो बस्तर की जो है प्राणदायिनी इंद्रावती नदी में पाई जाने वाली बोध मछली और डुडुम मछली दुर्लभ हो गई है। बारसुर व लोहांसी गुड़ा में बोध मछली आसानी से मिल जाते थे, जो कि अभी लुप्त होने के कगार पर है। ओके, और याद रखिएगा कि बारसुर इलाके में स्थित बोध घाट का नाम बोध मछली की अधिकता के कारण पड़ा था और 150 किलो तक होता है दोस्तों इस बोध मछली का जो है वजन। ओके, चलिए देखिए सुल्तान इब्राहिम सुल्तान सिकंदर को किस देश का नया नरेश चुना गया है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है मलेशिया। ओके, तो याद रखिएगा दोस्तों कि मलेशिया के शाही परिवारों ने सुल्तान इब्राहिम सुल्तान सिकंदर को देश का जो है नया नरेश चुना गया है और वे अगले वर्ष 31 जनवरी को वर्तमान नरेश अल सुल्तान अब्दुल्ला का जो है स्थान लेंगे। ओके, ये वाला प्रश्न देखिए, देखिए देश का पहला नौसेना शौर्य संग्रहालय कहाँ बनाया जाएगा? तो ऑप्शन यहाँ पर है, सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है लखनऊ उत्तर प्रदेश। ओके, तो याद रखिएगा कि देश का जो है पहला नौसेना शौर्य संग्रहालय लखनऊ उत्तर प्रदेश में बनाया जाएगा और इसमें मिसाइल, युद्धपोत, टारपीडो से लेकर दोस्तों भारतीय नौसेना के जो है इतिहास से जुड़े हुए सभी चीज़ें देखने को मिलेंगी और यहाँ नौसेना के सी विंग, हेलीकॉप्टर और विमान भी प्रदर्शित होंगे। ओके, चलिए, और यही है कि लखनऊ के जो है अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम के पास इस संग्रहालय को बनाया जाएगा। ठीक है, देखिए निम्नलिखित में से किस विधानसभा क्षेत्र का पूरा कार्य महिलाओं के द्वारा किया जाएगा? तो ऑप्शन को यहाँ पर देखेंगे, और इसका जो सही आंसर है, correct answer option number C है, उपरोक्त दोनों। ओके, रायपुर उत्तर और रायपुर पश्चिम दोनों। ओके, चलिए देखते हैं। ध्यान दीजिएगा कि विधानसभा क्षेत्र रायपुर उत्तर और रायपुर पश्चिम में निर्वाचन का जो है पूरा कार्य महिलाओं के द्वारा किया जाएगा। और छत्तीसगढ़ के इतिहास में ये पहली बार है जब किसी है ना क्षेत्र में जो है निर्वाचन का पूरा काम महिलाओं के हाथ में सौंपा गया है। और याद रखिएगा कि यहाँ की जो है दो विधानसभा क्षेत्र महिलाओं के जिम्मे होगा और यही है कि यह विधानसभा रायपुर उत्तर और रायपुर पश्चिम है। ओके, चलिए, और यही है, देख लीजिए कि छत्तीसगढ़ में जो है दूसरे चरण का जो मतदान है 20 नवंबर को होगा। ओके, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, ये है, देखिए हाल ही में चर्चित पहाड़ी मैना को राज पक्षी का दर्जा कब दिया गया? तो ऑप्शन यहाँ पर है, सही आंसर है ऑप्शन नंबर ई है 8 अप्रैल 2002 को। ओके, देखते हैं, ध्यान दीजिएगा कि बस्तर के पहाड़ी मैना की जो है विशेषता और इनकी जो है घटती संख्या को देखते हुए नवगठित छत्तीसगढ़ राज्य ने 8 अप्रैल 2002 को इसे राज पक्षी का जो है दर्जा दिया गया है। और पहाड़ी मैना को दोस्तों उनके जो है नैसर्गिक आवास में बढ़ाने और सुरक्षा देने के लिए कांगेर घाटी क्षेत्र के गांवों में दर्जनों मैना मित्र बनाए गए हैं। ओके, तो याद रखिएगा मैना मित्र किससे संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, यह है, देखिए मतदान के समय अंगुलियों पर लगने वाली स्याही को बनाने में किस केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है? तो ऑप्शन को यहाँ पर देखेंगे और सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए है सिल्वर नाइट्रेट केमिकल। ओके, और ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, इसके बारे में हम लोग डिटेल से देखते हैं। तो याद रखिएगा कि छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव में हर बूथ पर दो स्याही शीशी की जो है ज़रूरत पड़ेगी और आयोग द्वारा इसकी एक शीशी रिजर्व के रूप में हर बूथ को दी जाती है। और लगभग पचासी हज़ार शीशी की ज़रूरत दोस्तों विधानसभा चुनाव का जो है कराने के लिए होगी, याद रखिएगा। और चुनाव में उपयोग किए जाने वाली एक शीशी में 10 मिलीलीटर स्याही होती है, ठीक है, एक शीशी में कितने 10 मिलीलीटर स्याही। ओके, याद रखिएगा। और याद रखिएगा कि एक शीशी मतलब 10 एम एल की शीशी लगभग 700 मतदाताओं की जो है उंगलियों पर लगाई जा सकती है। और स्याही शीशी में सिल्वर नाइट्रेट केमिकल होता है और यह एक बार लगने पर बहत्तर घंटे तक नहीं मिटती है, ठीक है। और वही है मतदान के समय जो है उंगलियों पर लगने वाली स्याही को बनाने में सिल्वर नाइट्रेट केमिकल का जो है इस्तेमाल किया जाता है। और एक शीशी की जो कीमत है लगभग एक सौ चौंसठ रुपये है। ओके, ध्यान दीजिएगा। और याद रखिएगा दोस्तों कि छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव में करीब 24,109 बूथ में करीब साढ़े आठ लीटर स्याही की आवश्यकता होगी, यानी करीब एक दशमलव उनचालीस करोड़ रुपए की स्याही मतदान करने वाले को लगाई जाएगी। ओके, नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए, किसकी जयंती के स्मरण में प्रतिवर्ष सतर्कता जागरूकता सप्ताह मनाया जाता है? तो ऑप्शन यहाँ पर है, correct answer option number A है सरदार वल्लभ भाई पटेल। ओके, ध्यान दीजिएगा, याद रखिएगा सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2023 30 अक्टूबर से 5 नवंबर तक मनाया जाएगा। और इस वर्ष की जो थीम है भ्रष्टाचार को ना कहें, राष्ट्र के प्रति प्रतिबद्ध रहें। ओके, याद रखिएगा दोस्तों कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती 31 अक्टूबर को मनाई जाती है और उनके स्मरण में प्रति वर्ष सतर्कता जागरूकता सप्ताह मनाया जाता है। ओके।